ये लीजिए सर आपका ऑर्डर।
मैंने पेमेंट कर दी, ठीक है?
एक मिनट सर, ये आपके फ़ोन के वॉलपेपर में जो लड़की है ये कौन है?
कोई भी हो, तुझे उससे क्या?
मतलब क्यों नहीं होगा? ये मेरी बीवी है।
तुम पागल हो क्या? तुम्हारी बीवी? ये मेरी गर्लफ्रेंड है और पिछले छः महीने से हम एक दूसरे को डेट कर रहे हैं।
अरे सर कैसी बात कर रहे हैं आप? ये आपकी गर्लफ्रेंड कैसे हो सकती है? ये मेरी बीवी है। एक बार अपना फ़ोन दिखाइए आप। सर मैं पूरी तरह श्योर हूँ, ये मेरी वाइफ ही है।
ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता। मैं इसे बहुत अच्छी तरह जानता हूँ, ये बहुत अच्छी लड़की है। पिछले छः महीने से हम एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। मुझे लगता है आपकी वाइफ की शक्ल मेरी गर्लफ्रेंड से काफ़ी मैच करती है, इसलिए आपको गलतफहमी हो गई है।
सर सर मुझे कोई गलतफहमी नहीं हुई है। हम पिछले दो साल से साथ में रहते हैं। दो साल पहले हमारी शादी हो गई थी और हम यहीं पीछे रोहिणी में रहते हैं। शिवानी नाम है इसका।
रोहिणी, एड्रेस तो तुमने बिल्कुल ठीक बताया है। इसका मतलब शिवानी मुझे धोखा दे रही है। वो तुम्हें और मुझे दोनों को धोखा दे रही है। अभी वो अपनी सच्चाई खुद बताएगी। हेलो शिवानी, तुम कहाँ पर हो? तुम जहाँ पर भी हो जल्दी घर आओ, मुझे तुमसे बहुत अर्जेंट काम है।
क्या रवि, तुमने मुझे इतनी जल्दी बुलाया? तुम्हें पता है मैं अपनी मूवी छोड़कर आई हूँ। बताओ क्या काम है?
मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी थी। मुझे एक बात बताओ, क्या तुम किसी अनिल नाम के लड़के को जानती हो?
नहीं, मैं किसी अनिल को नहीं जानती।
ज़रा अपनी याददाश्त पे जोर डालो, शायद तुम्हें याद आ जाए कि कोई अनिल नाम का लड़का जिसको आप जानती थी।
नहीं, मुझे कोई अनिल नाम का कोई लड़का नहीं पता, और जितना मुझे पता है मेरी लाइफ में कोई आया भी नहीं है। छोड़ो ना यार ये सब बातें, तुम पता नहीं कौन सी बातें लेके बैठ जाते हो।
वो क्या है ना, मैंने सुबह खाना ऑर्डर किया था और जो डिलीवरी बॉय खाना लेके आया था वो ये दावा कर रहा था कि तुम उसकी वाइफ हो।
अच्छा, क्या पता उसकी बीवी की शक्ल और मेरी शक्ल सेम लगती हो, इसलिए उसको मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई हो। और यार वैसे भी मैं आपसे प्यार करती हूँ, मैं आपसे शादी करूँगी।
नहीं शिवानी, वो झूठ नहीं बोल रहा था। मुझे उसकी आंखों में सच्चाई दिखी और जिस तरह से तुम बात कर रही हो, मुझे यही लग रहा है कि तुम झूठ बोल रही हो। सच क्या है वो तो अनिल खुद ही बता देगा। अनिल
अ- अनिल, तुम तुम क्या कर रहे हो यहाँ पे?
घर आओ, मुझे तुमसे बहुत अर्जेंट काम है। तुम एक काम करो, तुम यहाँ अंदर छुप जाओ, जब वो आएगी मैं तुम्हें बता दूंगा।
क्या हो गया शिवानी? अपने पति को पहचाना नहीं तुमने?
अनिल, मैं तुमको बताने ही वाली थी।
शिवानी, बस अब कुछ भी छुपने छुपाने के लिए नहीं रह गया है। जो सब कुछ है वो हमारी आंखों के सामने है। तुम्हें शर्म आनी चाहिए, तुम शादीशुदा थी और उसके बावजूद तुम मेरे साथ रह रही थी।
शिवानी, अगर तुम्हें मुझसे प्यार नहीं था, तुम्हें मुझसे शादी नहीं करनी थी तो मुझे बता देती। शादी के दो साल बाद तुम्हें सब ड्रामे करने की क्या ज़रूरत थी? तुम शादी के दो साल तक मेरे साथ थी और उसके बाद उसके बाद तुम इस लड़के के साथ।
अनिल, तो ना मैं आज तुमको सच बता ही देती हूँ, मुझे ना तुमसे कभी भी प्यार नहीं था, ना आज प्यार है ना पहले प्यार था। और शादी भी ना मैंने कोई अपनी मर्जी से नहीं की थी, वो मेरी फैमिली ने मुझे इतना फोर्स किया था और मेरा डिसीजन नहीं था, वो मेरे पापा का डिसीजन था। और देखो डिसीजन भी कितना गलत लिया उन्होंने, एक डिलीवरी बॉय से मेरी शादी करा दी। मेरा लाइफस्टाइल कितना अलग है, तुम्हारा कितना अलग है। और जो मेरा लाइफस्टाइल है ना, जो मेरे ऐशो आराम है, वो तुम ना मेरा कभी पूरा नहीं कर सकते। और ना हमेशा से ना मैं एक अच्छा बॉयफ्रेंड डिजर्व करती थी, जो कि ना रवि है। तुम ना एक बार रवि को देखो, कितना अमीर है, कितना रिच है, कितना हैंडसम है। मुझे अच्छा लगता है उसके साथ रहना, क्योंकि ना ये मेरे सारे शौक पूरे करता है। एक तुम अपने आप को देखो, एक डिलीवरी बॉय का तुम काम करते हो, तुम क्या सोचते हो इस ये सब काम करके तुम मेरे सारे शौक पूरे कर पाओगे? कभी नहीं। तुम ना मेरी बात सुनो, मैं ना बहुत पहले तुम्हें तलाक देने वाली थी और रवि से शादी करने वाली थी, ठीक है? रवि, मैं ना उसको तलाक दे दूंगी और हम दोनों शादी कर लेंगे।
शिवानी, मुझे तुम्हें देख के बहुत हंसी आ रही है। तुम अपनी दो साल की शादी सिर्फ इसलिए तोड़ रही हो कि तुम्हारे सामने वाला हैंडसम है और अमीर है। तुम्हारी जैसे लड़की का कोई भरोसा नहीं है। जब तुम इसे छोड़ सकती हो तो कल को तुम मुझे भी छोड़ सकती हो। नहीं शिवानी, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता। जो लड़की इतने केयरिंग और हार्ड वर्किंग पति को छोड़ सकती है, वो मुझे तो कभी भी छोड़ सकती है।
रवि, तुम ना बहुत गलत समझ रहे हो, मैं तुमसे प्यार करती हूँ, तुम्हारे पैसों से मुझे कोई मतलब नहीं है। और ना तुमसे अच्छा मुझे कितना भी अच्छा मिल जाए, मैं कभी दूसरे बंदे के पास नहीं जाऊंगी, क्योंकि मैं तुमसे प्यार करती हूँ, बिकॉज आई लव यू.
माना तुम जवान हो, तुम्हारा दिमाग उस तरह से चल नहीं रहा है, लेकिन इसे छोड़ के तुम बहुत गलत कर रही हो। ये लड़का तुम्हारे लिए बिल्कुल सही है। और वैसे भी ज़िंदगी में किसी के पास कम पैसा होता है, किसी के पास ज़्यादा पैसा होता है, लेकिन ज़िंदगी हमेशा उसी के साथ बितानी चाहिए जो आपसे प्यार करता हो। बाकी शिवानी, मुझे अब तुमसे कुछ नहीं कहना है, अब तुम मेरे घर से जा सकती हो।